हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the future coaching पर। मैं विवेक आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक और वीडियो। जैसा कि आप जानते हैं, हमारे चैनल पे आपको उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का जो री एग्जाम होने वाला है, जो आपका अगस्त के लास्ट वीक में लगा हुआ है, उसकी तैयारी बिल्कुल निःशुल्क कराई जा रही है। उस, उसी सीरीज में हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं मॉक टेस्ट की एक सीरीज, जिसमें हम आपको Maths, Reasoning, जीके, Gs और Hindi, ये चारों सब्जेक्ट के मॉक टेस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा रहे हैं। इन मॉक टेस्ट से आपको आपका इवेल्युएशन होगा कि आपने कितनी तैयारी की है और साथ में आप मॉक टेस्ट की हेल्प से अपना पूरा का पूरा रिवीजन आप एक ही मॉक टेस्ट में कर सकते हैं। हमारा जो मेन पर्पज है वो यही है कि जो एग्जाम में पिछले वाला जो ट्रेंड रहा था एग्जाम का, जिस जिस चैप्टर से क्वेश्चंस पूछे गए थे उन्हीं क्वेश्चंस को हम रिपीटेशन में आपको ज़्यादातर कराने की कोशिश कर रहे हैं और वो भी क्वेश्चन हम वो लेके आ रहे हैं आपके लिए जो हमारे PYQ यानी कि प्रीवियस ईयर किसी ना किसी एग्जाम में आपसे पूछे गए हैं। तो उसी सीरीज में मैं आपके लिए लेके आया हूं एक और सेशन जो कि रहने वाला है आपका गणित का, क्योंकि आप जानते हैं थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे ये तीन जो हैं आपके गणित का सेशन होता है और गणित में हम आज मॉक टेस्ट नंबर सेवन करेंगे। सबसे पहले आपको, आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज है पंद्रह अगस्त और आप जानते हैं पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन देश को आज़ादी मिली थी अंग्रेजों की गुलामी से और उसी को हम सेलिब्रेट करते हैं अपने इंडिपेंडेंस डे के। चलिए उसी सीरीज को हम कंटिन्यू करते हैं। आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए और बहुत जल्दी अपने घर वालों का सपना और अपना सपना जो कि वर्दी पहनने का है उसे पूरा करने की कोशिश कीजिए। चलिए मैं हूं विवेक और शुरू करते हैं आज का सेशन। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में बेल आइकन दबा लेंगे। आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं जिसका जो नाम है वो आप सर्च बॉक्स में द फ्यूचर कोचिंग वन फोर टू थ्री डाल देंगे और वहाँ पे ज्वाइन बटन पे जाके क्लिक कर सकते हैं। वहाँ आपको study material, hand written notes, इस क्लास की पीडीएफ सब आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको मिल जाएंगी और कोई भी अपडेट होगा Government job से रिलेटेड उसकी भी आपको अपडेट उस चैनल पे आपको मिल जाएगी। तो उसे ज्वाइन कर लेंगे आप। द फ्यूचर कोचिंग वन फोर टू थ्री बिना स्पेस दिए आप सर्च बॉक्स में डालेंगे, आप हमारे चैनल पे पहुंच जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं Maths का मॉक टेस्ट नंबर सेवन। पहला क्वेश्चन है हमारा चक्रवृद्धि ब्याज से। आप जानते हैं पिछले पेपर की हर शिफ्ट में चक्रवृद्धि ब्याज का एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो चलिए क्वेश्चन क्या है हमारा कि आठ सौ रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने समय में मिश्रधन आठ सौ बयासी रुपये हो जाएगा। देखिए आपको पता है कि प्रिंसिपल कितना है मेरा, प्रिंसिपल मुझे दिया हुआ है आठ सौ, आर कितना है मेरा, आर है पाँच प्रतिशत, टाइम है मुझे बताना है टाइम, और मेरा अमाउंट कितना है, अमाउंट है मेरा आठ सौ बयासी। आपको पता है अमाउंट क्या होता है हमारा, अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस सी आई, यानी कि प्रिंसिपल प्लस ब्याज। अब आपको पता है प्रिंसिपल आठ सौ था और अमाउंट आठ सौ बयासी है, तो सी आई कितना रहा होगा, बयासी रुपये। अब हम क्या करेंगे, देखो वैसे तो इसका फॉर्मूला है आपका सीधा कि ए बराबर P into one plus R upon hundred की पावर एन, लेकिन हम क्या करेंगे, हम फॉर्मूले के चक्कर में नहीं पड़ते, हम सीधा क्वेश्चन कर लेते हैं। हम क्या करते हैं, आठ, हमें कितना ब्याज चाहिए, हमें चाहिए बयासी रुपये का ब्याज, ठीक है। वैसे तो मैं इस क्वेश्चन को डायरेक्ट भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं क्या करता हूँ, इसे सोल्व करता हूँ कि आठ सौ रुपये पे पाँच परसेंट की दर से पहले साल का ब्याज कितना, भाई अगर मैं सी आई निकालूंगा तो पहले साल का ब्याज कितना आएगा, चालीस रुपये। दूसरे साल का ब्याज भी कितना आएगा, प्रिंसिपल पे तो चालीस रुपये, लेकिन ब्याज पे ब्याज मिलेगा चालीस रुपये पे पाँच परसेंट की दर से कितना ब्याज मिलेगा, आपको पता है जीरो से जीरो कट जाएगी, पाँच दूनी दस और दो से काटेंगे दो, यानी कि दो रुपये मिलेगा। तो चालीस चालीस अस्सी और दो बयासी रुपये मिल गए। कितने साल में मिला, ये पहला साल, ये दूसरा साल। तो आंसर क्या हो जाएगा मेरा, दो वर्ष आंसर हो जाएगा। आपको दूसरा तरीका भी मैं इसका बता सकता हूँ। दूसरा तरीका क्या बनेगा कि आपको पता है हम रेशो से क्वेश्चन कर लेते हैं। आपको पता है आठ सौ रुपये कितने हो गए, आठ सौ बयासी हो गए। अगर आपको मैं इसे डिवाइड करूं तो मैं दो से डिवाइड कर सकता हूं, ये चार सौ हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा चार सौ इकतालीस। और आपको पता है देखो चार सौ और चार सौ इकतालीस दोनों ही क्या हैं, वर्गमूल में आते हैं। ये बीस का वर्ग है और ये इक्कीस का वर्ग है, और बीस से इक्कीस होने के लिए एक का ब्याज बीस पे, यहाँ से मेरी रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगी। अगर मेरी यहाँ से पाँच आ रही है तो मेरा आंसर बिल्कुल सही है। देखो पाँच परसेंट रेट आ रही है, कैसे बना, वर्गमूल से बना। और वर्गमूल कब करते हैं, जब दो वर्ष का अंतर होता है। तो आंसर यहाँ से भी कितना आ जाएगा मेरा, दो वर्ष आ जाएगा, ठीक है। पाँच परसेंट की तो जरूरत नहीं थी क्योंकि ये तो मुझे दे रखा है कि भाई पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से, ये तो मैंने अपने क्वेश्चन को वेरीफाई करने के लिए किया है। और चार सौ और चार सौ इकतालीस दोनों ही क्या है, वर्गमूल संख्या है, बीस और इक्कीस का वर्ग है। तो आंसर क्या हो जाएगा मेरा यहाँ पे, पहले क्वेश्चन का आंसर है दो वर्ष। सेशन पसंद आए तो एक बार सेशन को लाइक कर देना, साथ में वीडियो को दोस्तों के साथ एक बार शेयर कर देना। आपके जितने भी Telegram group, WhatsApp group, study group हैं, आपका आप व्हाट्सएप स्टेटस पे लगा सकते हैं। आपको केवल इस वीडियो का लिंक उठाना है और अपने एक बार व्हाट्सएप पे शेयर कर देना है। और आपके जितने भी ग्रुप हैं, आपके व्हाट्सएप ग्रुप हो चाहे आपके जितने भी स्टडी ग्रुप हैं, आप उस पर एक बार शेयर कर सकते हैं। <clears throat> बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। <clears throat> क्वेश्चन नंबर सेकंड हमसे क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा एलसीएम का। देखिए जब भी हम, देखिए आपको पता है कितना है हमारा नंबर, दो बटे तीन, चार बटे नौ, पाँच बटे छः तथा सात बटे बारह का एलसीएम बताना है आपको। <clears throat> और जब भी ध्यान रखना है, जब भी हम भिन्नों का एलसीएम या एचसीएफ निकालते हैं तो जो आपसे क्वेश्चन में पूछा है जो आपसे क्वेश्चन में डिमांड की गई है आप अंश का वही निकाल दोगे। आपको पता है भिन्न में एक अंश होता है, एक हर होता है, एक न्यूमरेटर होता है आपका, एक डिनोमिनेटर होता है, ठीक है। तो जो अंश होता है, न्यूमरेटर होता है, वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चन ने डिमांड किया, यानी कि देखो मेरे क्वेश्चन में क्या पूछा है, एलसीएम पूछा है, तो अंश का तो मैं एलसीएम निकाल दूंगा और हर का क्या निकालेंगे, हर का इसका अपोजिट निकाल देंगे, हर का क्या निकल जाएगा, एचसीएफ। अगर यहाँ पे मुझसे एचसीएफ पूछा होता तो अंश का एचसीएफ निकाल देता और हर का एलसीएम। अब मुझे बताओ दो चार पाँच और सात का एलसीएम कितना आएगा, दो चार पाँच और सात का एलसीएम आएगा। देखो आपको पता है इन चारों में कुछ भी कॉमन नहीं है, केवल इस, इस चार में दो कॉमन है, तो चार पंजे बीस सत्ते एक सौ चालीस बटे, अब मुझे नीचे वाले का क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है। आपको पता है एचसीएफ किन्हीं दो संख्याओं के अंतर से ज़्यादा नहीं हो सकता, तो देखो तीन और छः का अंतर कितना है, तीन है। अब तीन से अगर ये कट रही है तो एचसीएफ तीन हो जाएगा, तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, तीन चौक बारह, तो एचसीएफ कितना हो गया तीन। एक सौ चालीस बटे तीन मेरा क्या हो जाएगा, right answer option number D मेरा एक सौ चालीस बटे तीन है। अगर ये कट जाते तो हम इन्हें काट देते, नहीं तो आंसर तो हमारा यही बनेगा एक सौ चालीस बटे तीन। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन। देखिए क्वेश्चन कितना बड़ा है ये देखेंगे, लेकिन है आपका सिंपल साधारण क्वेश्चन। कह रहा है शिव एक वस्तु के अंकित मूल्य पर बीस प्रतिशत की छूट देता है। दीपावली वाले दिन पिछली छूट लागू होने के बाद चालीस प्रतिशत की अतिरिक्त छूट देता है। यदि तमाम छूट लागू करने के बाद भी दुकानदार कुल लाभ पचास प्रतिशत है तो दीपावली के दिन आठ हजार रुपये में बेची गई वस्तु का अंकित मूल्य और लागत मूल्य ज्ञात कीजिए। देखो अगर मुझे पता है कि मेरा एसपी कितना है, एसपी है मेरा आठ हजार, ठीक है, और मुझे इससे सीपी भी निकालना है और एमपी भी निकालना है, तो देखो दोनों इसी से निकल जाएंगे। कैसे, जब मुझे एसपी से सीपी निकालना होता है तो मैं उल्टा चलता हूँ कि आठ हज़ार गुना सौ बटे एक सौ पचास, तो दो जीरो से दो तो कटेंगी नहीं, पचास दूनी सौ, पचास तिया डेढ़ सौ, तो ये कितना बन गया मेरा सोलह हजार बटे तीन, तो तीन पंजे पंद्रह बचा एक, तीन तिया नौ बचा एक, तीन तिया नौ बचा एक, तीन तिया नौ पॉइंट तीन तीन, तो यही चलता रहेगा। तो मेरा सीपी कितना आ गया पाँच हज़ार तीन सौ तैंतीस। ऑप्शन देखते हैं चार हज़ार, क्योंकि देखो उसने क्या पूछा है, अंकित मूल्य और लागत मूल्य, तो लागत मूल्य कौन सा होगा, ये वाला। अब देखो इसमें कौन सा आंसर मैच करता है मेरा, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन हो जाएगा। देखो मेरा अब ये, मुझे दूसरे की शायद ज़रूरत भी ना पड़े क्योंकि मुझे लग रहा है ऑप्शन मेरा इसी से। देखो पहला ऑप्शन क्या है चार हज़ार तीन सौ तिहत्तर, तो मेरा तो पाँच हज़ार तीन सौ तैंतीस है, <clears throat> चौबीस सौ पच्चीस, पाँच हज़ार तीन सौ तैंतीस, तो देखो ये रहा सीपी, ना तो ये आंसर होगा, ना ये होगा, ना ये होगा। ऑप्शन क्या होगा मेरा, ऑप्शन सी होगा मेरा राइट आंसर। अब अगर मुझे एमपी भी निकालना है तो मैं क्या करूंगा, देखो आपको पता है एसपी से एमपी पे जाना है तो यहाँ भी उल्टा चलना पड़ेगा। एसपी कितना है आठ हज़ार गुना सौ बटे पहली छूट कितने की है बीस की, तो अस्सी गुना सौ बटे दूसरी छूट कितने की है चालीस की, तो ये साठ। देखिए अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आ पा रही है, आप पहली बार पढ़ रहे हैं, तो आप क्या करिए, पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाके सर्च करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस वाला टॉपिक, वहां से आपको इसका जो बेसिक कंसेप्ट है पहला वीडियो आपको देख लेना है। पहला वीडियो अगर आप देख लेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ आ जाएंगी। तो चलिए सोल्व करेंगे। देखो इसे बीस पंजे सौ, बीस चौक अस्सी, बीस तिया साठ, बीस पंजे सौ, ठीक है। और कुछ कटेगा, चार से इसे काट सकता हूं मैं दो बार, और कितना बचा पांच पंजे पच्चीस दूनी पचास हजार बटे तीन, तीन से काटेंगे तीन एकम तीन, तीन छंग अट्ठारह, तीन छंग अट्ठारह, यही चलता रहेगा। देखो ये रहा सोलह हज़ार छः सौ छियासठ, तो ये मेरा आंसर बनना है। तो ये भी सिंपल यही आ गया सोलह हज़ार छः सौ छियासठ पॉइंट छः छः। तो यहाँ अगर मुझे एमपी निकालना था तो मैं ऐसे निकाल लेता, मुझे सीपी निकालना था तो मैं ऐसे निकाल लूँगा, ठीक है। दोनों चीज़ें मैंने यहाँ पे आंसर निकाल दिए। एसपी से सीपी पे जाना है तो हम क्या करेंगे, hundred upon hundred plus minus लाभ या हानि। एसपी से एमपी पे जाना है तो hundred upon hundred minus discount, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा मेरा, सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट है, हरी एक कार्य का पच्चीस प्रतिशत हिस्सा पाँच दिन में पूरा कर सकता है, इस कार्य से बीस गुना कार्य करने में उसे कितने दिन लगेंगे। देखिए कितना साधारण सा क्वेश्चन है और इस टाइप के ही क्वेश्चन आपको मिलेंगे। देखिए हरी एक कार्य का पच्चीस प्रतिशत हिस्सा, पच्चीस प्रतिशत हिस्सा पाँच दिन में कर लेता है, तो मुझे बताओ सौ प्रतिशत कोई कार्य होता है? कोई कार्य जो होगा वो अपने आप में सौ प्रतिशत होगा। तो अगर मैं इसका चार गुना करूं तो कितना हो जाएगा सौ प्रतिशत, और सौ प्रतिशत काम को करने में उसे कितना समय लग रहा है, पाँच चौक बीस, ठीक है, बीस दिन लग रहे हैं। लेकिन उसने पूछा है इस कार्य से बीस गुना बड़ा कार्य। अब अगर एक कार्य को करने में बीस दिन लग रहे हैं तो बीस गुने कार्य में कितने लगेंगे, बीस गुना बीस चार सौ। तो आंसर क्या आएगा मेरा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मेरा करेक्ट आंसर, जो कि कितना है <clears throat> चार सौ हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर पांच क्या कह रहा है, सैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति किसके समान होती है। अब देखिए ऑप्शन क्या दे रखे हैं, मीटर प्रति सेकंड में दे रखा है, मतलब मुझे सिंपल किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलना है। अब सैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा को अगर मैं मीटर प्रति सेकंड में बदलूंगा तो मैं गुना करूंगा पाँच बटे अट्ठारह से। कैसे कि अगर मुझे किलोमीटर प्रति घंटा को बदलना है मीटर प्रति सेकंड में तो मैं गुना कर दूंगा अपने दी गई चाल को पाँच बटे अट्ठारह से। अगर मुझे मीटर प्रति सेकंड को बदलना है किलोमीटर प्रति घंटे में, तो मैं गुना कर दूंगा दी गई चाल में अट्ठारह बटे पाँच से, ठीक है। तो मुझे किसमें बदलना था, किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर। देखो याद कैसे रखोगे कि दो नंबर हैं आपके पास, पाँच और अट्ठारह, ठीक है। जब आपको बड़ी यूनिट से छोटी यूनिट पे जाना है तो छोटा नंबर ऊपर बड़ा नंबर नीचे, ठीक है। जब आपको छोटी यूनिट से बड़ी यूनिट पे जाना है तो बड़ा नंबर ऊपर छोटा नंबर नीचे। अब मेरी बड़ी यूनिट है किलोमीटर प्रति घंटा, उससे मुझे छोटी यूनिट पे जाना है क्योंकि मेरे ऑप्शन किसमें है, मीटर प्रति सेकंड में है, तो मैं छोटी यूनिट पे जाऊंगा। तो सैंतालीस गुना पाँच बटे अट्ठारह, अब पाँच सत्ते पैंतीस का पाँच, पाँच चौक बीस और तीन तेईस, दो सौ पैंतीस बटे अट्ठारह, अट्ठारह से काटूंगा, अट्ठारह एकम अट्ठारह बचा पाँच, अट्ठारह तीन चौवन, तो तेरह में आ रहा होगा। चलिए सारे तेरह में ही है, बचा एक पॉइंट लगाएंगे, कटेगा नहीं तो जीरो लगाएंगे, तो तेरह सत्ते सॉरी ओ सॉरी अट्ठारह है ना, अट्ठारह पंजे नब्बे, तेरह थोड़ी अट्ठारह है यहाँ पे, तो आंसर क्या आएगा मेरा तेरह पॉइंट जीरो पाँच। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा मेरा, करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरा ऑप्शन नंबर <clears throat> बी। तो उम्मीद करूंगा आप इस चीज़ को अच्छे से समझ पा रहे होंगे और आपकी जो तैयारी है उसमें आपको ये कहीं ना कहीं जरूर मदद कर रहा होगा। देखिए ये क्वेश्चन आपके सामने मेंसुरेशन से आ गया, तो मेंसुरेशन आपको पता है एक क्वेश्चन आया था, एक आयताकार कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः पंद्रह फुट, दस फीट और बारह फुट हैं। इसमें एक दरवाजा छः फुट गुना चार फुट का है और दो खिड़कियां पाँच फुट गुना पाँच फुट के माप की हैं। चौदह रुपये प्रति वर्ग फुट की दर से दरवाजे, खिड़कियां और छत और फर्श को छोड़कर कमरे की आंतरिक दीवारों की रंगाई करने में कितना खर्च आएगा? तो बताइए कितना खर्च आएगा। अब एक बार क्वेश्चन को पोज करके फिर आंसर लगाइए आप, देखिए आपका आंसर सही आता है कि नहीं आता, क्योंकि सारे क्वेश्चन अगर मैं ही कर दूंगा तो फिर आप क्या करेंगे, ठीक है ना। अब सवाल हमसे क्या कह रहा है, अगर हम क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें तो हमसे केवल क्या पूछा है उसने, चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल है वो। अब आपको पता है कि भाई चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल है, देखो सबसे पहले तो हमें जो इसमें आंसर निकालना है वो क्या निकालना है कि चारों दीवारों का क्षेत्रफल, और चारों दीवारों का क्षेत्रफल बराबर होता है two into L plus B into H, ठीक है। ध्यान रखना कि अगर आपसे चारों दीवारों का क्षेत्रफल पूछे तो आप क्या करोगे, two into L plus B into H कर दोगे। लेकिन हमें घटाना भी है, क्या क्या, माइनस दरवाजे का क्षेत्रफल माइनस खिड़की का क्षेत्रफल। और आपको पता है आयताकार है तो माइनस दरवाजे का क्या होगा, एल इंटू बी, और माइनस आपको पता है कि भाई छः फुट और चार फुट का एक दरवाजा है और दो खिड़कियाँ पाँच फुट बाई पाँच फुट की हैं, ठीक है। तो एल, एल इंटू बी और माइनस कितना हो जाएगा ये टू इंटू, या टू को हम बाहर रख लेंगे, एल इंटू बी और ये इंटू टू हो जाएगा, क्योंकि खिड़कियाँ कितनी है, दो हैं। अब देखिए टू इंटू एल कितना है मेरा भाई, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई है, तो एल प्लस बी पंद्रह, एक मिनट क्या क्या हो गया ये, पंद्रह प्लस बी कितना है दस और इंटू एच कितना है मेरा बारह, ठीक है, माइनस दरवाजे का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा छह चौक चौबीस माइनस पाँच पंजे पच्चीस दूनी पचास, और पचास और चौबीस कितने हो जाएँगे चौहत्तर। चलिए पहले इसे सोल्व करते हैं, पंद्रह ढाई सॉरी पंद्रह और दस पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, पचास गुना बारह कितने छः सौ, छः सौ माइनस पचास साठ सत्तर चार चौहत्तर, माइनस करेंगे कितना आएगा छः सौ में से चौहत्तर, पाँच सौ छब्बीस, पाँच सौ छब्बीस मीटर स्क्वायर। मतलब आपका जो कम दीवारों का क्षेत्रफल बन रहा है वो कितना बन रहा है पाँच सौ छब्बीस वर्ग मीटर। लेकिन आपसे क्या पूछा है कि भाई हमें तो खर्चा बताओ, आपको पता है चौदह रुपये प्रति वर्ग फुट की दर से खर्चा हो रहा है, तो पाँच सौ छब्बीस गुना चौदह, तो चौदह छिक चौरासी चार आएगा लास्ट में, तो या तो इसमें चार है या इसमें चार है, तो ये दोनों ऑप्शन तो खत्म हो गए। तो चौदह छिक चौरासी का चार हासिल कितना आठ, चौदह दूनी अट्ठाईस, उनतीस तीस और छः छत्तीस का छः, चौंसठ आएगा। चलिए दोनों में ही चौंसठ है, चौंसठ का छः हासिल को कितना, सॉरी चौंसठ का कितना, चौदह दूनी अट्ठाईस, छत्तीस का छः हासिल को तीन, चौदह पंजे सत्तर और तीन तिहत्तर, तो आंसर क्या बनेगा मेरा सात हजार तीन सौ चौंसठ रुपये। ऑप्शन नंबर ए मेरा क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अच्छा क्वेश्चन था देखिए, लेकिन आपको अगर फॉर्मूला पता होगा तो आप इजीली कर जाएँगे। तो चारों दीवारों का क्षेत्रफल क्या है, two into L plus B into H. दरवाजे का क्षेत्रफल आपको पता है आयताकार है, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है एल इंटू बी। खिड़की का क्षेत्रफल कितना है पाँच बाई फुट पाँच की है, तो ये भी आयताकार कह दो या वर्गाकार कह दो, कोई दिक्कत नहीं है, पाँच गुना पाँच जब भी पच्चीस ही बनेगा। और खिड़कियाँ दो हैं तो हम दो से गुना कर देते हैं उसकी, तो यहाँ आंसर कितना आ जाएगा मेरा सात हज़ार तीन सौ चौंसठ वर्ग मीटर। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा मेरा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। व्यंजक यानी कि मेरा सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, बोर्ड मास आपको ध्यान रखना है इसमें। Six point seven plus nine मिडिल ब्रैकेट आठ माइनस, अब देखिए इसे सोल्व कर लेते हैं, छब्बीस दस छत्तीस पाँच इकतालीस, फोर पॉइंट एक आएगा, ये कितना आ जाएगा आपका फोर पॉइंट एक प्लस बारह। चलिए इसे आगे सोल्व करते हैं। अब हम इसे अगर हम इसे सोल्व करें तो अभी ये वाला ब्रैकेट सोल्व होगा six point seven plus nine, और इसे सोल्व करेंगे तो देखो आपको पता है बारह और आठ बीस, बीस में से चार जाएंगे सोलह, सोलह में से एक जाएगा, सोलह में से एक जाएगा आपका कितना बचेगा, सोलह में से एक जाएगा तो बचेगा पंद्रह पॉइंट नाइन, तो इंटू पंद्रह पॉइंट नाइन। सोल्व करते हैं इसे, नौ की गुना इसमें होगी, नौ निम इक्यासी का एक हासिल को आठ, नौ पंजे पैंतालीस और आठ तिरपन का तीन और नौ एकम नौ और पाँच चौदह, और पॉइंट कितने एक अंक के बाद है तो मैं भी लगा दूंगा, प्लस सिक्स पॉइंट सेवन है तो हम यही जोड़ लेते हैं इसे, सिक्स पॉइंट सेवन एट आएगा, एट किस में है, इसमें ये होगा आंसर। सात और एक आठ, छः और तीन नौ, चार और एक, एक सौ उनचास पॉइंट आठ। मैंने पहले ही कहा था कि एट जो है, देखिए हमें यहीं छोड़ देना था क्वेश्चन अपना एक्चुअल में, पर चलिए कोई बात नहीं, अभी हम मॉक टेस्ट कर रहे हैं तो हम पूरा सोल्व कर लेंगे। लेकिन अगर आप एग्जाम में इस क्वेश्चन को कर रहे हैं, अगर आपकी यूनिट डिजिट मैच हो रही है तो आप छोड़ दीजिए, अगर आपने कैलकुलेशन अच्छी करी होगी तो आपका आंसर सही आएगा ही आएगा। नेक्स्ट है, एक टंकी में रिसाव है जो उसे सोलह घंटों में खाली कर देगा। एक नल खोला जाता है जिससे एक मिनट में बारह लीटर पानी, एक मिनट में बारह लीटर पानी प्रवेश करता है। अब टंकी चौबीस घंटे में खाली होती है, टंकी की क्षमता कितने लीटर की होगी? देखिए आपको पता है खाली करने वाला नल सोलह घंटे में खाली कर देता है, भरने प्लस खाली करने वाले दोनों नल चलते हैं तो टंकी चौबीस घंटे में खाली होती है। एलसीएम कितना आएगा? अड़तालीस आएगा, मतलब टंकी की क्षमता है अड़तालीस, सोलह तिया अड़तालीस, यानी कि खाली करने वाले की क्षमता कितनी? तीन, और भरने वाला और खाली करने वाला, टंकी अभी भी खाली होती है, देखिए चौबीस घंटे में खाली हो रही है तो चौबीस दूनी अड़तालीस, ये माइनस दो हो रहा है। अब देखो जब खाली करने वाला नल अकेले काम कर रहा था तो तीन है, भरने वाला जो नल है वो आपका जैसे ही खाली करने वाले के साथ लग जाता है तो उसकी क्षमता घट के दो रह जाती है, यानी कि आप कह सकते हो भरने वाला नल। अब देखो आपको पता है ये घंटे हैं तो सारी यूनिट किस में आएगी? घंटे में। एक लीटर प्रति घंटा पानी भरता है, ठीक है। आपको क्वेश्चन ने दे रखा है कि एक मिनट में बारह लीटर, अगर नल एक मिनट में बारह लीटर है तो साठ मिनट में कितना होगा? बारह गुना साठ, बारह छिक बहत्तर, सात सौ बीस लीटर। और आपको पता है एक की वैल्यू कितनी है? सात सौ बीस। मुझसे क्या पूछा है? टंकी की क्षमता कितनी मान रखी है? अड़तालीस। तो सात सौ बीस गुना अड़तालीस, सात सौ बीस गुना अड़तालीस अगर आप करोगे तो आंसर कितना आएगा हमारा? सात सौ बीस गुना अड़तालीस, आंसर आ जाएगा आपका चौंतीस हज़ार पाँच सौ साठ। इन दोनों की गुना करेंगे जब हम तो आंसर क्या आएगा? चौंतीस पाँच सौ साठ। तो चौंतीस पाँच सौ साठ है हमारा, पाँच सौ पचास, चौंतीस पाँच सौ चालीस, चौंतीस पाँच सौ सत्तर, चौंतीस पाँच सौ साठ। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा मेरा यहाँ पे? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एक क्रिकेट मैच के पहले 20 ओवरों में भारत का प्रति ओवर रन रेट सात था। 20 ओवरों में भारत का रन रेट सात रन था, यानी कि अगर हम क्वेश्चन सोल्व करें तो 20 गुना सात कितने रन बन गए थे? 140। अब 45 ओवरों में, 20 ओवरों में भारत का प्रति ओवर रन रेट सात था, अब 45 ओवरों में 425 रनों का लक्ष्य पाना है। भारत के लिए न्यूनतम कितना औसत बनाए रखना जरूरी है? अब 45 ओवरों में, अच्छा 45 ओवरों में 425 रन बनाने थे उन्हें। चलिए आपको पता है 20 ओवरों में 140 तो बन गए, तो कितने और चाहिए? 425 में से माइनस कर दें, ये पाँच, बारह में से चार गया आठ और तीन में से एक गया दो, मतलब दो सौ पिचासी रन चाहिए। कितने ओवर में? 45 ओवर में। कितने हो चुके? 20, तो बचे कितने? 25। तो 25 एकम 25 बचा कितना? तीन, पच्चीस एकम पच्चीस, ग्यारह में आंसर आ रहा होगा ये रहा, क्योंकि आगे भी सोल्व होगा। भाई पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस एकम पच्चीस, दस बचा पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, तो ग्यारह पॉइंट चार। लेकिन इतना पॉइंट पॉइंट आपको देखो, मुझे पता है कि आगे बच रहा है तो सोल्व तो होना है जरूर, तो हमें पता है कि पॉइंट वाला ही आएगा आंसर, तो, तो आपको सॉल्यूशन में इतना ध्यान नहीं देना, आपको कोई एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलेंगे अगर आप सॉल्यूशन पूरा करके दिखाओगे तो। क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है हमारा? एक चुनाव में एक उम्मीदवार 45% मत प्राप्त करता है, परंतु वह 480 मतों से हार जाता है, तो कुल वैध मतों की संख्या बताइए। देखिए टोटल परसेंट हम मान लेते हैं 100% था, दो उम्मीदवार हैं, पहले वाले को 45% मिले तो दूसरे वाले को कितने मिले होंगे? 55% मिले होंगे, क्योंकि भाई हार जीत कितने से हुई है? 10% से। 10% की वैल्यू कितनी है? 480। हमसे क्या पूछा है? कुल वैध मत, तो कुल वैध मत कितने होंगे? 100%, तो इसका 10 गुना है तो इसका भी 10 गुना होगा, तो कितने हो जाएंगे? 4800 हो जाएंगे। ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। देखिए जल्दी जल्दी कर रहे हैं ताकि आपको पूरा चीज़ें जो हैं अच्छे से रिवाइज हो जाएं। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं कि भाई चुनाव वाले क्वेश्चन प्रतिशत में ये क्वेश्चन बनता है। आपको पूरा टॉपिक भी करा रखा है, आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जाके पूरा टॉपिक भी पढ़ सकते हैं। अगर आप 1.5 स्पीड पे पढ़ेंगे तो आप जल्दी ख़त्म कर देंगे, 1.5 या 1.25 की स्पीड अगर आप कर लेते हैं तो आप जल्दी जल्दी ख़त्म कर देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वर्गाकार मैदान की प्रत्येक भुजा 60 मीटर है। वर्ग, वर्ग, अब देखिए वर्ग क्या होता है, जिसकी चारों भुजाएं बराबर हो, मतलब ये भी बराबर है, ये भी बराबर है और ये भी बराबर है, ये भी बराबर है, ठीक है। पर जिसकी प्रत्येक भुजा 60 मीटर, अब ये कितनी है, 60 है, तो ये भी कितनी होगी, 60 होगी, ये भी कितनी होगी, 60, और ये भी कितनी होगी, 60। इसके चारों ओर तार लगाने का खर्च तीन रुपये प्रति मीटर की दर से कितना होगा। आपको पता है वर्ग का क्या होता है, परिमाप होता है, और वर्ग का परिमाप क्या होता है, वर्ग का परिमाप होता है फोर इंटू ए। ए कितना है मेरा, 60, ए मतलब भुजा, तो चार गुना साठ, परिमाप कितना आ गया, 240 मीटर। आपको पता है रेट कितना है, तीन रुपये प्रति मीटर। 240 मीटर की मेरी बाउंड्री है, तीन रुपये से कितना रुपए लगेंगे, 720 रुपये, कि चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस थी बहत्तर। तो ऑप्शन नंबर बी मेरा यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो राइट आंसर है हमारा 720 रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, लकी एवं मिकी की वर्तमान आयु। तो लकी एवं, अच्छा लकी एवं मिकी, या हम कह सकते हैं एल प्लस एम बराबर कितना है, 35। लकी और मिकी की वर्तमान आयु का योग कितना है, 35 वर्ष है। 5 वर्ष बाद उनकी आयु में चार अनुपात पाँच का अनुपात हो जाएगा। तो अगर मैं इनमें 5 प्लस कर दूं तो दोनों पाँच पाँच प्लस हो जाएंगे, तो दोनों पाँच पाँच प्लस हो गए, तो लकी प्लस मिकी के 5 साल बाद की आयु का योग कितना हो जाएगा, 45 वर्ष। और इनका अनुपात दे रखा है कि लक्की और मिक्की की आयु के चार अनुपात पाँच हो जाएगा। तो एल रेसो एम कितना है, फोर रेसो फाइव, अनुपातिक योग 9, संख्या कितनी है 45, तो एक की वैल्यू कितनी आएगी, 5। एक की वैल्यू 5 है, तो हमसे क्या पूछा है, लकी की आयु बताइए। देखिए कुछ भी नहीं लिखा तो हम वर्तमान बताएंगे, ठीक है। वर्तमान में कितने का होगा लकी, आपको पता है अनुपात तो 5 साल बाद का है, एक की वैल्यू 5 है तो पाँच चौक बीस, 5 साल बाद लकी 20 साल का होगा, तो आज कितने का होगा, 15 का होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर, जो कि है 15 वर्ष। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 14, 6 की पावर 76 को 5 से भाग देने पर शेष क्या बचेगा। देखो 6 की पावर 76 को 5 से भाग देना है, आप दो तरीके से कर सकते हो, या तो पावर को 4 से डिवाइड कर लो या फिर आप इसे बेस को डिवाइड कर लो। अब देखो पावर्स को अगर मैं डिवाइड करूंगा तो चार एकम चार, उन्नीस चौक छिहत्तर पूरा पूरा कट जाएगा ये तो। लेकिन मैं क्या करूंगा, जब पूरा पूरा कट जाता है तो 6 की पावर 4 ले लेंगे। अब 6 की पावर चार बटे पाँच करना है तो छः छंग छत्तीस छिक्का दो सौ सोलह, और दो सौ सोलह को छः से गुना करोगे कितना बनेगा भाई, दो सौ सोलह गुना छः करोगे, छः छंग छत्तीस, छः छः कम छः और तीन नौ, छः दूनी बारह, बारह सौ छियानवे बटे पाँच। अब या तो इसे डिवाइड करो, पाँच दूनी दस, बचा कितना आगे दो, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच नहीं पैंतालीस, बचेगा कितना एक। या तो ये तरीका है देखो कि आप पावर को ब्रेक कर लो, अगर पावर कुछ नहीं बचती तो हम चार ले लेते हैं, अगर एक दो तीन कुछ बच रहा है तो वो ही ले लेंगे। अब दूसरा तरीका क्या है कि आप बेस को डिवाइड करो पहले ही, कि पाँच से अगर मैं छः को डिवाइड करूं तो शेष कितना बच रहा है एक, भाई पाँच एकम पाँच, बचा कितना एक, और एक की पावर कितनी है छिहत्तर, अब एक की पावर कितनी भी हो शेषफल हमेशा एक ही बचेगा। आप बेस से भी इसे कर सकते हैं, तो आंसर क्या आएगा मेरा, दोनों तरीके से ही आंसर जो बनेगा मेरा ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन है हमारा 300 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक 900 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को एक मिनट 12 सेकंड में पार कर जाती है, रेलगाड़ी की चाल बताइए। देखिए जब कोई रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म या किसी ऐसी चीज को पार करे जिसकी खुद की लंबाई होती है तो उसके द्वारा चली गई जो दूरी होती है वो बराबर होती है अपनी लंबाई प्लस सामने वाली वस्तु की लंबाई। तो आपको पता है 300 मीटर लंबी रेलगाड़ी है, 900 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, तो दोनों की चाल क्या हो जाएगी, जुड़ जाएगी, वही आपकी दूरी के बराबर होगी। दूरी कितनी बनेगी आपकी 300 प्लस 900, ठीक है, बटे समय कितना ले रही है वो, अब देखो मीटर में है तो समय किसमें चाहिए, सेकंड में चाहिए। एक मिनट बारह सेकंड को क्या लिख सकते हैं हम, बहत्तर सेकंड लिख सकते हैं भाई, साठ और बारह बहत्तर, और ये हो जाएगा आपका नौ सौ और तीन सौ बारह सौ बटे बहत्तर। कटेगा नंबर आपसे, देखो आपको पता है ये मीटर में ये सेकंड में, तो चाल किसमें आएगी, मीटर प्रति सेकंड में, लेकिन मुझे किसमें चाहिए, किलोमीटर प्रति घंटा में, तो मैं इसमें गुना कर दूंगा अट्ठारह बटे पाँच से। अब देखो अट्ठारह चौक बहत्तर, चार से इसे काटूंगा, चार तिया बारह, तीन सौ, और पाँच से इसे काटूंगा, कितना आ जाएगा साठ। तो रेलगाड़ी की चाल जो बनेगी वो साठ किलोमीटर प्रति घंटा बन जाएगी। ऑप्शन है बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हमारा साठ किलोमीटर प्रति घंटा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। वह छोटी से छोटी संख्या बताइए जिसे छियासठ से गुना करने पर प्राप्त गुणनफल 18 से पूर्णतया विभक्त हो जाए। अब देखो ऑप्शन से शुरू कर देंगे हम, छोटी से छोटी संख्या चाहिए तो छियासठ गुना कितना दें हम, दो रख लें बटे अट्ठारह। अब या फिर एक काम करो, पहले छियासठ को अट्ठारह से डिवाइड कर लो, अट्ठारह दूनी छत्तीस, अट्ठारह तिया चौवन, बचा कितना? बारह। अब बारह में किस छोटी से छोटी संख्या से गुना करें जो हमारा गुणनफल अट्ठारह से पूर्णतः विभक्त हो जाए, ठीक है। अब देखो बारह से अगर मैं दो को गुना करता हूं तो बारह दूनी चौबीस नहीं कटेगा, बारह तिया छत्तीस कट जाएगा ये, तो यहाँ आंसर क्या बनेगा मेरा? ऑप्शन नंबर डी बनेगा यहाँ पे राइट आंसर, क्योंकि बारह भाई छियासठ गुना तीन कितना आएगा? साठ तिया एक सौ अस्सी, एक सौ अट्ठानवे बटे अट्ठारह, तो अट्ठारह एकम अट्ठारह, अट्ठारह एकम अट्ठारह कट गया ग्यारह बार। और हमसे पूछी भी कौन सी है? छोटी से छोटी संख्या, तो इनमें से छोटी से छोटी संख्या कौन सी है? तीन ही है। तो मेरा राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? तीन हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा? वह संख्या, सॉरी संख्या एक दो तीन दो चार हैज एटी फोर कि बारह बत्तीस चार हैज चौरासी में हैज को निम्न में से किससे बदला जाए ताकि यह आठ का गुणज बन जाए। तो चलिए आपको पता है देखो आठ का गुणज है मतलब आठ से ये पूरा कटना चाहिए, और आठ का विभाजकता का नियम क्या कहता है कि लास्ट के तीन अंक मेरे कटने चाहिए। तो हैज एट फोर बटे आठ, अगर मेरी संख्या पूरी पूरी कट रही है तो ये आठ का मल्टीपल मिल जाएगा। बस मुझे ये देखना है हैज की जगह मैं क्या रख सकता हूँ, तो रख लो। ऑप्शन क्या क्या है, चार को ही रखें सबसे पहले, और देखो छोटी से छोटी भी नहीं बोला, चलिए चार आठ चार कटेगा नंबर, आठ छः अड़तालीस नहीं कटेगा, तो और क्या रखें हम, छः आठ चार बटे आठ, तो अट्ठू अट्ठू चौंसठ, आठ पंजे चालीस, ये भी नहीं कट रहा, सॉरी छः रखा था हमने। अब आठ रख के देखते हैं, आठ आठ चार बटे आठ, आठ एकम आठ, आठ एकम आठ, ये चार बच गया, तो बचता क्या है मेरा, नौ ही बच रहा है। अब मैं रख के देख लूंगा कि नौ आठ चार बटे आठ, आठ एकम आठ बचा कितना, आठ दूनी सोलह बचा कितना, आठ तिया चौबीस, तो कट रहा है पूरा पूरा, तो यानी कि हैश के स्थान पे कितना आ जाएगा मेरा। देखो आठ का विभाजकता क्या कहता है कि यदि मेरी संख्या के आखिरी के तीन नंबर आठ से पूरे पूरे कट रहे हैं तो मेरी संख्या भी पूरी पूरी कट जाएगी। तो मैं पूरी संख्या को डिवाइड ना करके केवल लास्ट के तीन अंकों को डिवाइड करता हूँ। अब मैंने क्या करा, ऑप्शन उठाए कि पहले मैंने चार रख के देखा, नहीं कटा पूरा पूरा, फिर मैंने छः रखा, छः से भी नहीं कटा पूरा पूरा, फिर मैंने आठ रखा, उससे भी नहीं कटा, फिर मैंने नौ रखा, वैसे तो नौ ही बच रहा था, और नौ सौ चौरासी को जब मैं आठ से डिवाइड कर रहा हूँ तो मुझे शेष भागफल एक सौ तेईस और शेषफल जीरो मिल रहा है। तो यानी कि जो ये नंबर था मेरा पूरा पूरा कट रहा है सीधा सीधा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन चल रहा है हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन। एक कक्षा में एक सौ पिछहत्तर विद्यार्थी हैं, निम्नलिखित आंकड़ों से ज्ञात होता है कि कितने विद्यार्थियों ने एक या अधिक खेलों को चुना है। फुटबॉल सौ, वॉलीबॉल सत्तर, क्रिकेट चालीस, फुटबॉल और वॉलीबॉल तीस, फुटबॉल और क्रिकेट अट्ठाईस, वॉलीबॉल और क्रिकेट तेईस, सभी तीन खेल अट्ठारह। देखिए सबसे पहले तो देखो ये अट्ठारह के बाद में पूर्ण विराम है, तो ये कोई नंबर नहीं है, इसे नंबर मत काउंट करना। केवल फुटबॉल चुनने वाले विद्यार्थी कितने थे? देखो इस टाइप के क्वेश्चन हम डायग्राम बना के करेंगे। कैसे? कि मैं तीन डायग्राम बना लेता हूं जो एक दूसरे को क्रॉस कर रहे होंगे। जो तीनों को क्रॉस कर रहा है उसमें क्या आएगा? सभी तीन खेल अट्ठारह, ठीक है, तो तीन खेल खेलने वाले कितने हैं? तो तीन खेल खेलने वाले कितने हैं? मैंने मान लिया भाई ये फुटबॉल का सर्कल है, एक कौन सा है फिर वॉलीबॉल का है, तो ये वॉलीबॉल का है, और फिर आपका एक बचता है कौन सा? क्रिकेट का, तो ये बन जाता है क्रिकेट का। ठीक है, अब देखो आगे क्या कह रहा है, सभी तीन खेलने वाले कितने हैं? अट्ठारह। फुटबॉल खेलने वाले कितने हैं? सौ। वॉलीबॉल खेलने वाले सत्तर और क्रिकेट खेलने वाले कितने हैं? चालीस। ठीक है, ये क्रिकेट है। अब आपको पता है सभी तीन खेल खेलने वाले कितने हैं? अट्ठारह। फुटबॉल और वॉलीबॉल खेलने वाले कितने हैं? तीस। तो फुटबॉल और वॉलीबॉल वाले तीस हैं, तीस में से अट्ठारह तो तीनों हैं, तो बचे कितने? बारह। आपको माइनस करके लिखना है, ध्यान रखना है। आगे देखो क्या कह रहा है, फुटबॉल और क्रिकेट खेलने वाले अट्ठाईस हैं, तो आपको पता है फुटबॉल और क्रिकेट खेलने वाले ये हैं, अट्ठाईस में से अट्ठारह तो आ गए, तो यहाँ कितने बचे? दस। वॉलीबॉल और क्रिकेट खेलने वाले तेईस हैं, तेईस में से अट्ठारह तो आ गए, तो यहाँ कितने बचे? पाँच। अब आपसे क्या पूछा है, केवल फुटबॉल चुनने वाले विद्यार्थी, तो केवल फुटबॉल मतलब मुझे ये वाला नंबर चाहिए। ठीक है, अब देखो टोटल कितने हैं? सौ। सौ में से बारह, अट्ठारह और दस, ये तो आ गए बारह, अट्ठारह, तीस, दस, चालीस। अगर मैं सौ में से चालीस माइनस करूंगा तो कितना आएगा? साठ आ जाएगा। तो मेरे केवल फुटबॉल चुनने वाले कितने हैं? वो साठ लोग हैं। तो ऑप्शन है, पहला ही ऑप्शन क्या है मेरा सही आंसर है, जो कि है साठ। तो मेरा राइट आंसर क्या हो जाएगा? साठ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। ये हमारा रेशो से क्वेश्चन आया है। रेशो से क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा? ए और बी की आय का अनुपात पाँच अनुपात चार है और ए और बी के व्यय का अनुपात तीन अनुपात दो है। यदि वर्ष के अंत में दोनों आठ सौ रुपये बचाएं तो ए की <clears throat> आय ज्ञात कीजिए। देखिए सिंपल है, हम क्रॉस प्रोडक्ट मेथड लगा देंगे कि भाई ए रेशो बी का इनकम कितना है, पाँच अनुपात चार, एक्सपेंस कितना है तीन अनुपात दो, सेविंग कितनी कितनी कर रहे हैं वो दोनों आठ सौ आठ सौ रुपये बचा रहे हैं। पाँच की गुना दो में करी, चार की गुना तीन में करी, पाँच दूनी दस, चार तिया बारह, अंतर कितना आएगा दो। सेम क्रॉस प्रोडक्ट यहाँ पे लगाएंगे, आठ की गुना तीन में करेंगे चौबीस, आठ दूनी सोलह, सोलह और चौबीस का अंतर कितना आठ सौ। दो की वैल्यू आठ सौ है, एक की वैल्यू कितनी आएगी चार सौ। पूछा क्या है, एक की इनकम बतानी है, तो एक की इनकम कितनी है पाँच, तो पाँच की वैल्यू कितनी आएगी चार सौ गुना पाँच बराबर दो हज़ार। तो यहाँ पे ए की इनकम कितनी है? सोलह सौ, अट्ठारह सौ, दो हज़ार, बाईस सौ। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मेरा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन आज का आपका आखिरी क्वेश्चन होगा, जो कि है आपका पार्टनरशिप यानी कि साझेदारी वाले सेक्शन से। तो चलिए देखते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। तीन साझेदार एक व्यवसाय में दो हज़ार, पच्चीस सौ और एक हज़ार रुपये लगाते हैं। लाभ आठ सौ अस्सी रुपये होने पर अंतिम भागीदार को कितनी लाभ राशि मिलेगी? देखिए लाभ बराबर होता है आपका पूंजी गुना समय, लेकिन यहाँ पे समय दिया नहीं, यानी कि समय जो होगा वो सबका क्या होगा? बराबर होगा। और जब समय बराबर होता है तो आपको एक बात याद रखनी है कि पूंजी का अनुपात ही लाभ के अनुपात के बराबर होगा। ठीक है, जब समय बराबर हो तो जो पूंजी का रेशो बनेगा वही आपका लाभ का रेशो। अब देखिए ए, बी और सी कितने कितने रुपए लगा रहे हैं? ए ने दो हज़ार रुपये, मैंने ए बी सी मान लिया, बी ने पच्चीस सौ रुपये और सी ने एक हज़ार रुपये। ठीक है, तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगी, पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच चौक बीस, तो उनके पूंजी का अनुपात कितना आ गया? चार पाँच दो, तो लाभ का अनुपात भी कितना आएगा? चार पाँच दो, तो पाँच चार नौ और दो ग्यारह, अनुपातिक लाभ का अनुपातिक योग कितना? ग्यारह, संख्या कितनी है? आठ सौ अस्सी, तो ग्यारह की वैल्यू कितनी आएगी? आठ सौ अस्सी, एक की वैल्यू कितनी आएगी? ग्यारह अट्ठे अठासी अस्सी। मुझसे क्या पूछा है? अंतिम भागीदार की कितनी राशि है, तो आपको पता है सी अंतिम भागीदार है, तो उसके दो अनुपात में मिल रहा है, तो दो की वैल्यू कितनी आएगी? अस्सी गुना दो बराबर एक सौ साठ। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा मेरा? एक सौ साठ हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ऑप्शन है चार सौ, तीन सौ पचास, एक सौ अस्सी, एक सौ साठ। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. उम्मीद करूंगा आज का जो सेशन है आपको अच्छा लगा होगा और आपने अच्छे से चीज़ों को समझा होगा। देखिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सवालों के गो थ्रू हो जाइए एग्जाम से पहले। अभी आपके पास लगभग लगभग सात दिन हैं, आज से अगर हम गिने तो पंद्रह से लेके बाईस तक के दिन आपके पास हैं, तो पूरे पूरे आपके पास सात दिन अभी अवेलेबल हैं। आप बहुत कुछ कर सकते हैं इसमें। आप अपने सात दिन को इक्कीस दिन में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे? अगर आप छः घंटे या आठ घंटे पढ़ते थे, चलिए आठ तो नहीं था, छः घंटे अगर पढ़ते थे तो छः को तीन गुना कर दीजिए, अब अट्ठारह घंटे पढ़ाई कीजिए, तो सात दिन आपके ये अपने आप ही इक्कीस दिन में बदल जाएंगे। तो ये तो आप देखो आप पे है, आप कितनी मेहनत करते हैं लास्ट मोमेंट पे। लास्ट मोमेंट पे देखो सबसे पहले तो आपको सोशल मीडिया से दूर हो जाना है, सोशल मीडिया से बिल्कुल दूर होना है। आपको कोशिश करनी है कि सोशल मीडिया पे बिल्कुल नहीं जाना, रील्स पे, यूट्यूब पे इधर उधर की चीज़ें नहीं देखनी। आप एग्जाम्स रिलेटेड, सब कंटेंट रिलेटेड वीडियो देख सकते हैं, लेकिन आपको cut off, paper viral, paper leak, ये सारी खबरों से अब दूर रहना है। आपके जो छः सात दिन बचे हैं इनमें आपको कोई भी इस तरीके की अफवाह पे ध्यान नहीं देना है, आपको अपनी तैयारी करनी है। देखिए कम से कम, कम से कम जनरल वालों को जो स्कोर होना चाहिए 220 प्लस का होना चाहिए। वैसे तो भाई पेपर आने पे ही पता चलेगा स्कोर क्या होना चाहिए, लेकिन फिर भी 220 प्लस आपको स्कोर का टारगेट रखना है 300 में से। और हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, जो कि रहेगा हमारा मैथ का ही मॉक टेस्ट कल की क्लास में। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thank you.